नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, मैंने भारतीय इतिहास के कई महान राजाओं की कहानियों से आपको अवगत कराया, उनके जीवन की कहानी, उनके शासन और उनकी लीगेसी के बारे में आपसे चर्चा करी। चाहे वो प्राचीन भारत के महान राजा चंद्रगुप्त मौर्य हों, सम्राट अशोक हों, हर्षवर्धन हों, समुद्रगुप्त हों या बिंबिसार या अजातशत्रु हों, चाहे वो मध्यकालीन भारत के महान राजा राजा कृष्णदेव राय हों, महाराणा प्रताप हों, छत्रपति शिवाजी महाराज हों, पृथ्वीराज चौहान हों या फिर प्रमुख मुगल बादशाह अकबर, बाबर या फिर औरंगजेब हों। हर एक राजा का अपना एक इतिहास रहा है, अपनी एक पहचान है, अपनी एक विरासत है। कोई राजा अपने साम्राज्य विस्तार के लिए जाना जाता है, कोई अपनी धार्मिक प्रवृत्ति के लिए जाना जाता है, कोई अपनी दानवीरता के लिए जाना जाता है और कोई अपनी वीरता के लिए जाना जाता है। ऐसे ही राजाओं की श्रेणी में एक और नाम आता है, वो है मेवाड़ के महाराणा संग्राम सिंह, जिनको महाराणा सांगा के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, चाहे राणा सांगा का साम्राज्य सम्राट अशोक या मुगलों के जितना बड़ा ना रहा हो, लेकिन राणा सांगा अपनी वीरता, अपनी मर्यादा और अपनी नैतिक नैतिकता के लिए पूरे देश के महान राजाओं में गिने जाते थे। महाराणा संग्राम सिंह के बारे में कहा जाता है कि अपने जीवन काल में इन्होंने सौ लड़ाइयाँ लड़ी और सिर्फ एक लड़ाई जो कि खानवा की लड़ाई थी, उसके अतिरिक्त इनको सभी लड़ाइयों में जीत मिली। किसी लड़ाई में इनको पराजय का सामना नहीं करना पड़ा। इन लड़ाइयों को लड़ते लड़ते इन्होंने अपने शरीर के ऊपर लगभग अस्सी घाव झेले। इन्होंने अपनी एक आंख खो दी, एक हाथ खो दिया और एक पैर से ये घायल हो गए। इसके बावजूद भी ये हमेशा लड़ते रहे। कभी भी इन्होंने दुश्मनों के सामने अपने हथियार नहीं दागे, कभी भी इन्होंने अपनी नैतिकता से समझौता नहीं किया, कभी भी अपनी मातृभूमि को पीठ नहीं दिखाई। इसीलिए महाराणा संग्राम सिंह को हम याद करते हैं। महाराणा सांगा जैसे वीर बहादुर राजा भारत में बहुत कम हुए हैं। तो इनके जीवन की कहानी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि कौन थे महाराणा संग्राम सिंह या महाराणा सांगा। तो चलिए देखते हैं। महाराणा संग्राम सिंह इनका पूरा नाम है। इनको कॉमनली हम राणा सांगा या महाराणा सांगा के नाम से जानते हैं। ये सिक्सटीन सेंचुरी में मेवाड़ के एक बहुत ही प्रोमिनेंट रूलर रहे हैं और ये सिसोदिया क्लैन से बिलोंग करते थे। राजपूतों की जो सिसोदिया क्लैन है उस समय उससे ये बिलोंग करते थे और पंद्रह सौ आठ से लेकर पंद्रह सौ अट्ठाईस के बीच में इन्होंने मेवाड़ के ऊपर रूल किया है। अपनी बहादुरी, अपनी वीरता और अपने मर्यादा के लिए पूरे देश में जाने जाते थे। और इन्होंने पृथ्वीराज चौहान ने, जब आप जानते हैं कि तराइन की दूसरी लड़ाई में हारने के बाद मुस्लिम रूलर्स का दिल्ली के ऊपर राज शुरू हो गया था। उसके बाद आप जानते हैं कि राजपूत सेना बहुत ताकतवर होती थी और बहुत बहादुर होती थी, लेकिन उसमें एक ही कमी थी कि उनमें यूनिटी नहीं थी। सभी राजपूत अपने अपने हितों के रक्षा में लगे हुए थे, सब मिलके किसी बड़े ताकतवर राजा के सामने वो लड़ाई नहीं लड़ते थे, इसीलिए अकेले होने की वजह से कई लड़ाइयों में उनको हार का सामना करना पड़ा। लेकिन राणा सांगा एक बहुत ही डिप्लोमेटिकली स्ट्रॉन्ग व्यक्ति थे और बहुत ही बहादुर भी थे और लोग इनकी सुनते भी थे। इसीलिए इन्होंने सभी जो राजपूत लोग थे उनको इकट्ठा किया। उसके बाद इन्होंने कई सारे मुस्लिम इन्वेडर्स के साथ लड़ाइयाँ लड़ी, चाहे वो लोदी हों चाहे मुगल हों, और इनके सामने ये बहादुरी से लड़े। लोदियों को तो इन्होंने हराया है, इब्राहिम लोदी को दो बार लड़ाइयों में हराया है, आगे चल के इसकी बात करूंगा। और उसके बाद मुगलों के साथ भी इन्होंने लड़ाई लड़ी, लेकिन मुगलों के साथ खानवा की लड़ाई में बाबर के सामने ये हार गए। क्यों हारे थे उसका कारण मैं आगे आपको बताऊंगा और बहुत ही बड़ा रीजन है, वरना ये उनके सामने भी हारते नहीं। बहुत ही बहादुर व्यक्ति थे। राजपूत हिस्ट्री में आप जानते हैं कि राजपूत राजा अपनी बहादुरी के लिए जाने जाते थे, लेकिन उन बहादुर राजाओं में भी राणा सांगा का नाम एक अलग दर्जे का है। और अलग दर्जे का क्यों है? क्योंकि इनका रूल और इनका जब रूल समाप्त हुआ, उस वो जो पीरियड है वो भी इंडियन हिस्ट्री के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पीरियड है। क्यों है वो आगे आपको पता चलेगा जब मैं आपसे बात करूंगा इनकी लड़ाइयों के बारे में और इनके शासन के बारे में। इन्होंने राजपूतों को इकट्ठा करके मालवा रीजन पे अपना कंट्रोल किया। नॉर्दर्न ईस्टर्न राजस्थान जो कि एक समय पे लोधी वंश के कंट्रोल में हुआ करता था, दिल्ली सल्तनत के कंट्रोल में हुआ करता था, उसको अपने कंट्रोल में लेके आए और लोधियों को इसने बार बार हराया। दो बार इसने स्पेशली लोधियों को हराया है। उसके बाद बात आती है राणा सांगा जो हैं, इन्होंने बाबर के सामने जब लड़ाई लड़ी उसमें हार क्यों गए? हारने का कारण था कि बाबर के पास था गन पाउडर, यानी कि उन्होंने तुकलगमा पद्धति से, मैं आपसे बात करूंगा कि वो बाबर ऐसा पहला व्यक्ति था जो कि नॉर्थ इंडिया में पहली बार गन पाउडर लेके आया था। यहाँ पे राजपूत सेना तलवार, भाले और तीर से लड़ रही थी, लेकिन दूसरी तरफ गोले चल रहे थे, तो गोलों गोलाबारी की वजह से यहाँ पे राजपूत सेना हार गई। और भी कई कारण थे, उसकी बात करेंगे, लेकिन आप अपने आखिरी समय आते आते महाराणा सांगा को अपने ही जो उनके नोबल्स थे उन्होंने जहर दे दिया और उनको धोखा दे दिया। उसके बाद मुगलों ने इस क्षेत्र को जीत लिया, मेवाड़ क्षेत्र को अपने कंट्रोल में ले लिया और उसके बाद ये जो पीरियड है ये जो है बदल गया। जो उससे पहले की स्थिति थी उससे अब एकदम स्थिति बदल चुकी थी। तो ये राजपूत कन्फेडरेसी थी जिसमें महाराणा सांगा पूरा कंट्रोल करते थे। मालवा को भी इन्होंने जीता है, गुजरात को भी इन्होंने जीता है और इस क्षेत्र में जो पहले के समय पे कंट्रोल हुआ करता था एक समय लोधियों का, उसको भी अपने कंट्रोल में लिया है धौलपुर की लड़ाई के बाद। कौन कौन सी इंपॉर्टेंट लड़ाइयाँ लड़ी उनकी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले और बात करते हैं कि राणा सांगा कौन थे। बाबर जो कि भारत में आया था उसने अपनी किताब लिखी तुजुक बाबरी, अपनी खुद की ऑटोबायोग्राफी लिखी और भारतीय राजाओं के बारे में भी उसने उसमें बात करी है। तो दो राजाओं के बारे में उसने उसकी तारीफ करी है, दो भारतीय राजाओं की। एक तो राजा कृष्णदेव राय, जिनकी मैं बायोग्राफी कवर करा चुका हूँ, दक्षिण भारत के ये विजयनगर साम्राज्य के राजा थे। इनको और साथ में राणा सांगा को, इन दोनों राजाओं को इन, इन्होंने कहा कि ग्रेटेस्ट इंडियन किंग थे। ये दो राजा जो थे उस समय भारत के सबसे ताकतवर राजा थे। और एक और मुगल समय का एक हिस्टोरियन रहा है अल बदायूनी, उसने भी राणा सांगा को कहा है कि वो जितने भी राजपूत राजा थे उसमें पृथ्वीराज चौहान के दर्जे का राजा था। पृथ्वीराज चौहान की तरह ही एक बहुत ही बहादुर राजा था।
उसके बाद कई सारे हिंदू टेक्स्ट जो हैं कंटेम्प्रेरी, उसमें ये कहा गया है कि जो राणा सांगा हैं वो एक हिंदू एम्परर थे नॉर्थ इंडिया के, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है ये। उसके बाद बात आती है इनकी अर्ली लाइफ और एक्सेशन की, थ्रोन के ऊपर ये कैसे बैठे, कैसे इनका राज्य अभिषेक हुआ। तो अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग बातें मिलती हैं, लेकिन ये जो मोस्ट कॉमन है ये बात मानी जाती है कि 12 अप्रैल चौदह सौ चौरासी को सिसोदिया क्लैन में राजा रायमल और क्वीन रतन कंवर के घर पे, जो कि चौहान डायनेस्टी की एक प्रिंसेस हुआ करती थी, इसके घर पे राणा सांगा या राणा संग्राम सिंह का जन्म हुआ। मेवाड़ में जन्म हुआ और उस समय ये मालवा में थे तो मालवा में इनका जन्म हुआ था, राजस्थान का हिस्सा था पहले, मेवाड़ के पास इनका जन्म हुआ था और कुछ लोग कहते हैं कि मालवा में इनका जन्म हुआ था। रा-, राणा संग्राम सिंह या महाराणा सांगा के चार और भाई थे, चार भाई थे टोटल ये, सॉरी, उसमें ये सबसे छोटे थे। और इनके जो एक भविष्यवाणी हुई थी राणा संग्राम सिंह के बारे में, एक भविष्यकर्ता ने ये कह दिया था कि संग्राम सिंह जो है यही आगे चल के राजा बनेंगे। तो इनके जो बाकी भाई थे वो इनको मार देना चाहते थे, इनके स्पेशली जो भाई थे पृथ्वीराज और ज-, जगमाल, ये दोनों इनको मार देना चाहते थे। एक सक्सेशन की लड़ाई हुई, सक्सेशन की लड़ाई में इन्होंने अपनी एक आंख भी खो दी, लेकिन फाइनली 1508 में जब ये 27 साल के थे तब ये तख्त पे बैठते हैं, मेवाड़ के ये राजा बनते हैं। फाइनली महाराणा प्रताप, महाराणा सांगा यहाँ पे राजा बन जाते हैं। देखिए इनकी एक आंख जो है, इनके यहाँ पे आपको ज़्यादातर जगह मिलेगी कि इनकी एक आंख जो है वो इन लड़ाइयों में खो चुके थे। उसके बाद इनकी शादी की बात करें तो रानी कर्णावती से इनकी शादी हुई और इनके चार बेटे भी थे। एक था भोजराज जी, उदय सिंह द्वितीय, रतन सिंह और राणा विक्रमादित्य, ये चार इनके पुत्र थे। उसके बाद बात आती है military career की, तो जैसा कि मैंने बताया कि देश के सबसे महावीर राजाओं में इनकी गिनती की जाती थी। महावीर होने के साथ साथ ये एक डिप्लोमेटिकली भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग व्यक्ति थे। इन्होंने सभी राजपुताना के राजाओं को इकट्ठा किया, उनको उनकी एक कन्फ्रंटेशन बनाई, उनका एक संघ बनाया डिप्लोमेसी के थ्रू और मैट्रिमोनियल अलायंसेज के थ्रू, यानी मैट्रिमोनियल मतलब शादी विवाह के संबंध बना के इन्होंने सभी राजपूतों को इकट्ठा किया। और जो लीजेंड्स हैं, जो कहानियों में कहा जाता है कि इन्होंने अपने जीवन में 100 लड़ाइयाँ लड़ी और 100 लड़ाइयों में सिर्फ एक लड़ाई में हारे। कौन सी लड़ाई थी वो? खानवा की लड़ाई थी। और इन लड़ाइयों में इन्होंने अपने जीवन में बहुत कुछ खो दिया, अपनी एक ज-, हाथ खो दिया, एक आंख खो दी और एक, अपना एक पैर भी, उससे भी ये लंगड़े हो गए। लेकिन जो इतिहास है, military career है, उसमें 18 युद्धों का तो वर्णन आपको साफ-साफ मिलता है कि इन्होंने उन 18 लड़ाइयों में दिल्ली, मालवा और गुजरात के राजाओं को हराया है। और इनका जो साम्राज्य था वो आज के समय का राजस्थान, मध्य प्रदेश का कुछ हिस्सा, Haryana, northern part of Gujarat और अमरकोट और सिंध वाला जो हिस्सा है वो इनके कंट्रोल में था। और इन्होंने मालवा रीजन पे 1305 के बाद जो है अपना रूल इस्टेब्लिश कर लिया था। 1305 में दिल्ली सल्तनत ने जो परमार किंगडम था उसको हटा के यहाँ पे अपनी वो है नींव रखी थी। और उसके बाद ये वाला क्षेत्र जो है आप जानते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी के समय पे इनके कंट्रोल में आने लग गया था और ये जो वाला क्षेत्र है दिल्ली सल्तनत ने जीत लिया था, लेकिन बाद में आके वापस महाराणा संग्राम सिंह ने इसको अपने कंट्रोल में लिया। अब बात करते हैं मालवा को कैसे अपने कंट्रोल में लिया।
मालवा का उस समय सुल्तान हुआ करता था महमूद खिलजी सेकंड। महमूद खिलजी सेकंड के अंडर एक व्यक्ति था, एक मिनिस्टर था मेदिनी राय, और मेदिनी राय एक राजपूत था। मेदिनी राय ने इनके खिलाफ रिबेल कर दिया और महमूद खिलजी और मेदिनी राय के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट हो गया। तो महमूद खिलजी जो है वो मेदिनी राय को मारना चाहता था और मालवा को हट, मालवा से हटाना चाहता था, और मेदिनी राय का मालवा के ऊपर अच्छा खासा दबदबा था। और अब माल, मालवा में अगर मेदिनी राय को राजा बनना है तो उसके लिए राणा सांगा की मदद की जरूरत थी और महाराणा सांगा ने उसमें मदद भी करी। महाराणा सांगा ने जब मदद करी तो इसका विरोध करते हुए मुस्लिम फोर्सेस ऑफ, ये जो मालवा की मुस्लिम फोर्सेस थी महमूद खिलजी की लीडरशिप में, इन्होंने राजस्थान के गैगरोन वाले क्षेत्र में पंद्रह सौ आठ, पंद्रह सौ अठारह में अटैक कर दिया, यानी महाराणा सांगा के ऊपर अटैक कर दिया। उसके बाद कंबाइन जो राजपूत सेना थी उसने मिलके इस मुस्लिम सेना को हराया, और हराया ही नहीं बल्कि यहाँ पे दौड़ाया, चंदेरी से तक जो कि मालवा के अंदर ही है वहां तक इनको दौड़ाया। और उसके बाद ये जो क्षेत्र है पूरा मालवा का ये इनके कंट्रोल में आने लग गया। मालवा को और चंदेरी को इन्होंने जीत लिया। चंदेरी भी बहुत इंपॉर्टेंट था। मेदिनी राय, आगे चल के बाबर की लड़ाई भी होती है, चंदेरी की लड़ाई होती है मेदिनी राय के साथ, और जिसमें मेदिनी राय हार जाता है। मेदिनी राय बहुत ही बहुत ही बड़ा सपोर्टर था राणा सांगा का, हमेशा ये साथ में लड़ाई लड़ते थे, बाद में आगे चल के ये बहुत खास अलाई बन चुके थे। तो मेदिनी राय ने आगे चल के, मेदिनी राय को आगे चल के मालवा का राजा बनाया गया और चंदेरी को उसकी कैपिटल बनाया गया। बल्कि साथ ही सिल, शिलादित्य को, सिलहादित्य को, सिलहादित्य तोमर जो था उसको सरंगपुर वाला जो क्षेत्र है और रायसेन वाला जो क्षेत्र है उसका मास्टर बना दिया गया। और उस समय आप जानते हैं कि एक बहुत ही ऐसा कर चलता था, जजिया कर। आप जानते हैं जजिया कर क्या था? जजिया कर एक ऐसा कर था जो कि हिंदुओं पे या दूसरे जो नॉन मुस्लिम लोग थे उनके ऊपर मुस्लिम रूलर्स के द्वारा लगाया जाने वाला कर था। ये एक ऐसा कर था, एक धार्मिक कर था जो कि मुस्लिम रूलर्स ने लगाया। सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम ने लगवाया था इसको 712 एडी में। उसके बाद इस जजिया कर का कई बड़ा इतिहास रहा है। अकबर ने इसको हटवाया था एक बार, उसके बाद औरंगजेब ने इसको फिर से इम्पोज कर दिया। और ये जो जजिया कर है ये इस रीजन में कई लंबे समय तक चलता आ रहा था मालवा क्षेत्र में। और जब मालवा के ऊपर राजपूतों का कंट्रोल आ गया तो इस जजिया कर को भी इस क्षेत्र से राणा सांगा ने हटवा दिया। उसके बाद बात करते हैं battle of khatoli की। battle of khatoli कहाँ पे हुआ? जब मालवा को जीत लिया था राणा सांगा ने तो उसके बाद उन्होंने नॉर्दर्न ईस्टर्न क्षेत्र के ऊपर अपना ध्यान देना शुरू किया। नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र जो कि उस समय दिल्ली सल्तनत के कंट्रोल में आया करता था, और दिल्ली सल्तनत के कंट्रोल में ये पहले सिकंदर, सिकंदर लोदी के समय तक वहाँ पे कंट्रोल में आता था, और इब्राहिम लोदी तो बाद में राजा बना था, लेकिन 1517 में इसका बाप जो था, इब्राहिम लोदी का जो पिता था सिकंदर लोदी वो राजा हुआ करता था, तो उसके कंट्रोल में था। उसके बाद इसने क्या किया, इस क्षेत्र के ऊपर अपना धीरे धीरे करके कंट्रोल करना शुरू कर दिया महाराणा सांगा ने खतौली के ऊपर। तो 1517 के आसपास जो है खतौली को अपने कंट्रोल में लेने की वजह से 17 में एक लड़ाई होती है, बैटल ऑफ खतौली होता है, जिसमें इब्राहिम लोदी की सेना जो है मेवाड़ के इस खतौली वाले क्षेत्र में आके लड़ाई लड़ती है। खतौली आज के समय हाड़ौती बॉर्डर के आसपास पड़ता है ये क्षेत्र, कोटा के आसपास के क्षेत्र में पड़ता है, कोटा हाड़ौती वाला जो क्षेत्र है वहाँ पे ये पड़ता है। और यहाँ पे जो लड़ाई हुई उसमें राणा सांगा जो हैं वो बहुत ही डिसिसिवली लोदी को हरा देते हैं और लोदी के एक बेटे, इब्राहिम लोदी के एक बेटे प्रिंस को भी कैप्चर कर लेते हैं और जेल में डाल देते हैं। राणा सांगा ने इस समय अपनी एक हाथ को खो दिया, एक बाजू खो दी थी, लेकिन फिर भी वो लड़ाई लड़ते रहे और इस लड़ाई में लोदियों को हराया। उसके बाद इस लड़ाई का बदला लेने के लिए एक और युद्ध लड़ा गया। इब्राहिम लोदी ने अपनी सेना को इकट्ठा किया अपनी हार का बदला लेने के लिए। धौलपुर क्षेत्र, जो राजस्थान का धौलपुर वाला क्षेत्र है, यहाँ पे एक लड़ाई हुई जिसको बैटल ऑफ धौलपुर कहा जाता है। ये 1518 के और 1519 के बीच में लड़ाई लड़ी गई थी और इस लड़ाई में भी इब्राहिम लोदी को हार का सामना करना पड़ा और राणा सांगा की जो सेना है उसका सामना नहीं कर पाई लोदियों की सेना। इतनी बहादुर सेना होती थी राजपूतों की उस समय, जो घुड़सवार सेना थी उसके सामने लोदी नहीं टिक पाए। और उसके बाद ना केवल जो ईस्टर्न राजस्थान वाला जो हिस्सा लोदियों के हाथ में था वो उनके हाथ से गया, बल्कि कुछ हिस्सा जो आगरा का जो क्षेत्र था वो भी इनके कंट्रोल से चला गया और राणा सांगा का इन्फ्लुएंस अब आगरा तक पहुंच चुका था, पिलाई तक पहुंच चुका था। फिलाई कार जो कि आगरा के पास है वहां पे हो गया था। उस समय इनके बारे में कई सारी चीज़ें कही गई हैं कि रणथंभौर क्षेत्र के ऊपर और मैदानसुर क्षेत्रों में भी आगे चल के लोदियों को इसने हराया है, महाराणा सांगा जी ने हराया है। उसके बाद 1520 में क्या होता है, राणा सांगा गुजरात के ऊपर अपना कैंपेन शुरू करते हैं। और ये कैंपेन क्यों होता है, इसका मतलब है, कारण ये था कि इधर जो स्टेट था गुजरात का उस समय, इसका आगे चल के सक्सेशन में कौन बैठेगा, राजा कौन बनेगा, इसकी लड़ाई चल रही थी। और लड़ाई में उस समय क्या था कि राजपूत जो लोग थे वो चाहते थे कि उनका लोग व्यक्ति यहाँ पे बने, और चालीस हजार की सेना के साथ महाराणा सांगा ने यहाँ पे राजपूत आर्मी को लेके राज गुजरात की तरफ कूच किया, जिसमें राव गंगाधर राठौड़ जो थे मेवाड़ के, उन्होंने आठ हज़ार राजपूतों की सेना को लेकर यहाँ से चले। उसके अलावा राणा और रावल उदय सिंह जो हैं अपने साथ लेके अपनी और बड़ी आर्मी को लेके निकले, और टोटल इन्होंने चालीस हज़ार की आर्मी को लेके निकला ये टोटल। उसके बाद निजाम खान जो है, जो कि अहमद अहमदनगर का उस समय निजाम था, उसने इस लड़ाई में पार्टिसिपेट किया, लेकिन राणा सांगा के सामने वो नहीं टिक पाया और राणा सांगा ने इस इन्वेजन को 20 मील तक वो लेके गए, अहमदनगर तक ले, अहम, अहमदाबाद तक इसको लेके गए। सॉरी, अहमदनगर बोल गया मैं, अहमदनगर अलग था, अहमदाबाद अलग है। अहमदाबाद मतलब गुजरात वाला अहमदाबाद। और 20 किलोमीटर तक गुजरात, 20 माइल पहले तक उनको दौड़ाया और निजाम शाह को भी यहाँ से हरा दिया। उसके बाद गुजरात, ऐसा माना जाता है कि उन्होंने गुजरात की ट्रेजरी को लूटा और बहुत सारी जो मस्जिदें वहाँ पे बनाई गई थी, जो पुराने समय पे मंदिर थे, उन मस्जिदों को तोड़ा और उनकी जगह पे मंदिर बनवाई।
और इस विक्ट्री के बाद माना जाता है कि राणा सांगा का दबदबा जो है नॉर्थ इंडिया में और ज़्यादा बढ़ गया है, क्योंकि गुजरात जीतना बहुत बड़ी बात होती थी। गुजरात जीतने की बात इतिहास में हम बहुत जगह पढ़ते हैं, गुजरात जीतने वाले राजाओं में बहुत कम रूलर हुए हैं पहले के समय पे, जो दिल्ली से या फिर नॉर्थ इंडिया से कंट्रोल करते थे, चाहे वो अकबर के समय पे हुआ था ऐसा, अलाउद्दीन खिलजी ने किया और यहाँ पे महाराणा सांगा ने किया। तो ये इन्होंने करके इस क्षेत्र में अपने व्यक्तियों को, अपने लोगों को अपॉइंट करके और इस क्षेत्र को अपना वैशाल स्टेट बना दिया। अब फाइनली बात करते हैं मुगलों के खिलाफ इनके जो अभियान चले हैं, इनकी जो लड़ाइयाँ चली हैं उनकी। तो 21 अप्रैल 1526 को एक बहुत बड़ा इवेंट होता है भारत के इतिहास में, और ये क्या होता है, पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत के प्रथम युद्ध में क्या होता है, दिल्ली सल्तनत पीरियड का अंत हो जाता है। इब्राहिम लोदी के सामने बाबर की सेना आती है और इब्राहिम लोदी को बैटलफील्ड में मार दिया जाता है और यहाँ पे लोदी वंश समाप्त, दिल्ली सल्तनत समाप्त और भारत में मुगलों का रूल स्टैब्लिश हो गया था। तो पानीपत की पहली लड़ाई क्यों इंपॉर्टेंट है? दिल्ली सल्तनत पीरियड खत्म और मुगलों का रूल स्टैब्लिश हो गया था। और इस लड़ाई में पहली बार गोलों का इस्तेमाल किया गया था, गन पाउडर का भारत के इतिहास में इस्तेमाल किया गया था। उसके बाद इस लड़ाई में बाबर जीत गया और आसानी से जीत गया। बहुत छोटी सी आर्मी को लेके आया था बाबर। माना जाता है कि 12,000 की आर्मी थी और दूसरी तरफ 1 लाख से ऊपर आर्मी थी इब्राहिम लोदी की, फिर भी जीत गया बाबर। टैक्टिकली स्ट्रांग था बाबर और दूसरी तरफ उसके पास तुगलका पद्धति और उनके गोलों के हथियार थे, उनकी वजह से भी जीते, जीता। उसके बाद बात आती है सांगा की। महाराणा सांगा की जो आर्मी थी वो बहुत ताकतवर थी। इब्राहिम लोदी उससे दो बार हार चुका था। इब्राहिम लोदी तो आसानी से हार सकता था, लेकिन महाराणा सांगा आसानी से हारने वाले नहीं थे। उनके पास 1 लाख से बड़ी राजपूत सेना थी जो कि बहुत ही ताकतवर थी। तो इसीलिए मुगलों के सामने महाराणा सांगा को हराना बड़ा चैलेंज था इब्राहिम लोदी से भी। इसीलिए एक युद्ध लड़ा गया बयाना में, और बयाना में फरवरी 1527 में जो युद्ध लड़ा गया उसमें मुगल आर्मी को सामना करना पड़ा हार का। याद रखिएगा, बयाना की लड़ाई में महाराणा सांगा ने मुगलों की आर्मी को हराया है, राजपूत सेना ने जीत हासिल करी है इसमें। हालांकि इस लड़ाई में जो है महाराणा सांगा ने लास्ट में इस लड़ाई को एक तरह से ज्वाइन किया था और बाद में इसको लीड किया था। पहले पृथ्वीराज कछवाहा ने इसको लीड किया था, ये भी एक इंपॉर्टेंट रूलर थे, इनकी भी बात करेंगे किसी दिन की बायोग्राफी कर, कर, कवर करेंगे। तो बाबर की सेना को बयाना में हरा दिया था राजपूत सेना ने। लेकिन उसके बाद क्या होता है, इस डिफीट का बदला लेने के लिए मुगलों ने एक चाल चली, बाबर ने एक चाल चली और कहा, आप जानते हैं कि जिहाद का जो कॉन्सेप्ट है जो इस्लाम में है, अपने धर्म होली वॉर जिसको वो बोलते हैं, कि दूसरे रिलीजन के खिलाफ एकजुट होके जिहाद करके उनको पूरी तरह से ख़त्म कर दो, तबाह कर दो, मार दो।
जिहाद का नारा दिया यहाँ पे बाबर ने और कहा कि सभी राजपूतों को और हिंदुओं को यहाँ पे कुचल दो, वो काफिर हैं। और उसके बाद इन्होंने पूरी तरीके से राजपूत सेना के खिलाफ अभियान चलाया और एक बड़ी लड़ाई होती है मार्च 16 1527 में, और ये लड़ाई होती है खानवा में, जो कि आगरा से 60 किलोमीटर वेस्ट में पड़ता है खानवा। यहाँ पे battle of khanwa होता है और इस खानवा की लड़ाई में बाबर की सेना ने, जो कि उसके पास बेटर हथियार भी थे, उनके पास तुकलमा पद्धति भी थी, उनके पास बहुत ही सुप्रीम क्वालिटी के जो तोप गोले थे, उसकी मदद से राणा सांगा की आर्मी के ऊपर अटैक किया। इसमें ये एक भारतीय इतिहास का बहुत ही डिसिसिव बैटल माना जाता है। इस लड़ाई को माना जाता है कि ये जो लड़ाई थी ये पानीपत की पहली लड़ाई से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लड़ाई थी। इसमें दोनों तरफ की सेनाओं को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। लड़ाई इसलिए इंपॉर्टेंट थी क्योंकि आप जानते हैं कि दिल्ली सल्तनत तो पहले भी चलती आ रही थी, मुस्लिम रूल वहाँ पे भी था और वहाँ पे अगर रूल स्टैब्लिश हो जाता बाबर का ठीक था, लेकिन नॉर्थ इंडिया के ऊपर अगर पूरा कंट्रोल अगर बाबर को करना था तो राणा सांगा को हराना था और राणा सांगा को इस लड़ाई में हार का सामना करना पड़ा। तो ये बहुत ही डिसिसिव बैटल था और बहुत ही ऐतिहासिक बैटल था। इसमें क्या होता है, एक क्रूशियल मोमेंट पे राणा सांगा को एक एरो लग जाता है, उस एरो की वजह से वो बेहोश हो जाते हैं और बेहोशी की हालत में पृथ्वीराज को कछवाहा जो हैं, जो इनको अपने मैदान से, बैटलफील्ड से उठा के लेके जाते हैं और वो खुद भी बहुत ज़्यादा सीवियरली इंजर्ड हो जाते हैं, लेकिन ये इनको बचा के ले जाते हैं महाराणा सांगा को। उसके बाद जो पृथ्वीराज कछवाहा भी चले जाते हैं, राणा सांगा भी चले जाते हैं, क्योंकि दोनों ज़्यादा सीवियरली इंजर्ड हो जाते हैं, तो उसकी वजह से जो राजपूत आर्मी है उसका मनोबल टूट जाता है और उसके बाद उनकी जो आर्मी है वो लीडरलेस लीडरलेस हो जाती है कुछ समय के लिए, जिसकी वजह से बाबर की सेना को इसका फ़ायदा मिलता है और बाबर की सेना इस लड़ाई में जीत जाती है। और उसके बाद माना जाता है कि बाबर ने इसके बाद बहुत ही हिंसकता दिखाई, राजपूत सेना का और हिंदुओं के बहुत सारे सरों को काट के एक बहुत बड़ा वो बनाया गया, एक तरह से इस तरह से इकट्ठे किए गए, सर किए गए और हिंदू स्कल्स को विक्ट्री का टावर बनाया गया। ये उसकी बहुत ही बड़ी क्रूरता थी। राणा सांगा इसमें अपना बहुत कुछ खो चुके थे, अपना शरीर का उनको बहुत सारे घाव मिल चुके थे, एक हाथ खो चुके थे, एक पैर से वो लंगड़े हो चुके थे, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने हार नहीं मानी। वो कभी बैटलफील्ड से भागे नहीं, वो तो बेहोश हो गए थे इसलिए उनको लेके जाया गया। उसके बाद बाबर ने ये वॉर जो है इसको होली वॉर का नाम दिया था, क्योंकि ये लड़ाई में उन्होंने जिहाद का इस्तेमाल किया था, तो गाजी की टाइटल उन्होंने लिया कि ये भी याद रखना कि गाजी का टाइटल कब लिया था बाबर ने, जब खानवा की लड़ाई में उसको जीत हासिल हुई थी। उसके बाद राणा सांगा को सिलहिदी ने इस सम, इस लड़ाई में धोखा भी दे दिया, अपने ही इनका एक व्यक्ति था उसने इनको धोखा दिया इस लड़ाई में और बाबर की तरफ वो चला गया, जिसकी वजह से बहुत सी चीज़ें राजपूत आर्मी की उन्होंने उधर जाके शेयर कर दी। सिलहंदी ने बता दिया कि किस तरह से राजपूत लड़ाई लड़ते हैं, क्या उनकी कमजोरी है, कहाँ से उनको टारगेट किया जा सकता है, जिसकी वजह से भी बाबर जीता।
तोप गोलों की वजह से भी बाबर जीता और राणा सांगा का एक क्रूशियल मोमेंट पे इंजर्ड हो जाना, बेहोश हो जाने का भी एक बड़ा कारण था कि बाबर इस लड़ाई में जीत गया। और ये जो इवेंट था ये भारतीय इतिहास का एक बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट और हिस्टोरिकल पॉइंट इवेंट साबित हुआ, क्योंकि इसके बाद राजपूत सेना की हार हो चुकी थी और बाबर को उत्तर भारत में रोकने वाला कोई नहीं था। उसके बाद चंदेरी की लड़ाई में मेदिनी राय को भी बाबर ने अगले साल ही हरा दिया और उसके बाद आप जानते हैं कि मुगलों की जो सत्ता है उत्तर भारत में वो हो गई और आने वाले जो रूलर थे उन्होंने मुगलों की जो सत्ता है उसको पूरे देश भर में फैला दिया। स्पेशली अकबर ने और अकबर के बाद के रूलर जो हैं, अकबर के बाद शाहजहां, जहांगीर या फिर औरंगजेब ने भी अपने साम्राज्य का विस्तार किया और औरंगजेब के बाद उसका डिक्लाइन होना शुरू हो गया मुगल पीरियड का। उसके बाद बैटलफील्ड से अनकॉन्शियसली ले जाने के बाद पृथ्वीराज कछवाहा ने और मालदेव राठौड़ ने इनको सुरक्षित पहुंचा दिया महाराणा सांगा को एक समय के लिए। उसके बाद ये जब होश में आए, उन्होंने फिर से हथियार उठाने की बात करी। उन्होंने शपथ ली कि वो चित्तौड़ नहीं लौटेंगे जब तक बाबर को हरा नहीं दें और दिल्ली को जीत ना लें। बहुत बड़ी शपथ थी ये, और वो चाहते थे कि वो किसी भी तरीके से इस लड़ाई को जीतें और लड़ाई को जीतना चाहते थे, लेकिन इनके ही कुछ जो लोग थे, इनके जो करीबी लोग थे, उन्होंने इनको धोखा दिया, धोखा दिया और बाबर के शिविर में चले गए और इनको इनके अपने ही नोबल्स ने जहर देके मार दिया और बाबर से आने वाली लड़ाई से बाबर को बचा लिया। अब आगे वाली लड़ाई में क्या होता, कौन जीतता कौन हारता, वो तो हम नहीं कह सकते, लेकिन बाबर ने इनको धोखे से जहर दिलवाया। बेसिकली इनके ही जो खुद के नोबल्स थे उनसे ही जहर दिलवाया, क्योंकि बाबर भी जानता था कि राणा सांगा क्या चीज़ है। भले ही उनका एक हाथ नहीं है, एक उनके पास आँख नहीं है, वो अपने पैर से भी लंगड़े हो चुके हैं, लेकिन वो डिप्लोमेटिकली बहुत स्ट्रांग हैं, लोग उनकी सुनते हैं और उनकी बहादुरी और उनकी वीरता के सामने बाबर जानता था। इसीलिए बाबर ने अपनी कूटनीति का इस्तेमाल किया और अपनी धोखे और छल की सहायता से राणा सांगा की हत्या करवाई। उसके बाद कापली में जनवरी 1528 में, या फिर कई कई लोग कहते हैं कि 20 मई 1528 में इनकी डेथ हुई, अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग डेट मिलती है। तो 1528 में इनकी डेथ हुई थी और उसके बाद रतन सिंह द्वितीय जो हैं, जो इनके बेटे थे, वो मेवाड़ के तख्त पे बैठते हैं, अगले राजा बनते हैं। लेकिन इस इनकी मृत्यु के बाद आने वाले समय में राणा सांगा का जो सहयोगी राजपूत राजा हुआ करते थे, वो चंदेरी हो, चाहे चाहे वो चंदेरी के मेदिनी राय हों, चाहे आसपास के और राजा हों, उनको बाबर ने हरा दिया। बाबर हालांकि 1530 में मर गया था, उसकी डेथ हो चुकी थी, लेकिन उसके बाद के मुगलों ने भी इन राजाओं को हराया और धीरे धीरे करके किसी को अपने पक्ष में कर लिया, किसी को हरा दिया। तो इस तरह से इनकी लड़ाइयाँ चलती रही हैं। मेवाड़ ने कभी भी आसानी से हार नहीं मानी है मुगलों के सामने, ये बात आपको ध्यान रखना है। मैं मेवाड़ का इतिहास जल्दी ही लेके आऊँगा, उसमें आपको बताऊँगा कि मेवाड़ किस तरह से टिका रहा और चाहे राजपूत भी झुक गए बहुत सारे मुगलों के सामने और बहुत सारे राजपूतों को मुगलों ने हराया भी, लेकिन मेवाड़ का अपना एक बहुत ही पावरफुल और गौरवशाली इतिहास रहा है राजस्थान के अंदर। मेदिनी राय को शमशाबाद का जो क्षेत्र है वो दिया गया और कहा गया कि इस चंदेरी को छोड़ दो, शमशाबाद में तुम्हें राजा बना दिया जाएगा, वहाँ का तुम्हें गवर्नर बना दिया जाएगा। लेकिन मेदिनी राय ने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया। वो भी एक बहादुर योद्धा था, उसने लड़ाई लड़ना तय किया कि वो लड़ाई लड़ेंगे। और चंदेरी की लड़ाई होती है पंद्रह सौ उनतीस में, उसमें मेदिनी राय की हार होती है। और मेदिनी राय की हार होने के बाद वही जो राजपूत औरतें थीं उनको इस चीज़ का डर था कि वो मुग़ल उनके साथ मिसबिहेव करेंगे, उनकी आबरू को खतरा है, इसीलिए बहुत सी राजपूत महिलाओं ने उस समय जौहर कर लिया और बाबर की आर्मी के सामने किसी भी राजपूत सेना ने इस समय समर्पण नहीं किया, भले ही उनको युद्ध में हार का सामना करना पड़ा अपने अपने कारणों की वजह से। उसके बाद बाबर ने मालवा क्षेत्र को और चंदेरी को भी अपने कंट्रोल में ले लिया, जो कि पहले के समय यहाँ पे मेदिनी राय के कंट्रोल में था। और धीरे धीरे मुग़लों का जो इन्फ्लुएंस है और मुग़लों की जो पावर है वो बढ़ती चली गई। और इस तरीके से महाराणा संग्राम सिंह या महाराणा सांगा जो हैं वो अपने जीवन काल में हमेशा अपनी वीरता, अपनी बहादुरी और अपनी मर्यादा के लिए जाने जाते हैं और उनको हमेशा याद किया जाता है। तो होपफुली आपको महाराणा सांगा के बारे में एक इन्फॉर्मेशन, करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिली होगी, आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आने वाले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और आप चाहते हैं मैं किसी और राजा के बारे में वीडियो बनाऊं, कौन से वो राजा का नाम आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में भी, Instagram, Telegram पे भी। इन वीडियोज़ का लिंक आपको चाहिए, इनसे आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो आप Telegram को जरूर ज्वाइन करिएगा और Instagram को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। Success Plus Academy ऑफिशियल के नाम से आपको Instagram हैंडल मिल जाएगा। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next class.